ये आंट जूस डायाबीटीस में पीने से ब्लोट शुगर लेवल होता है डाउन आउनले का रस डायाबीटीस के लिए सबसे अच्छे रसों में से एक माना जाता है क्योंकि आउनले में बहुत सार एंटी ओक्सिडंट होते है और यह विटामिन C का एक मजबूत स्थोत रहे अनार का जूस फाइबर, फोलेट और पोटेश्यम के साथ विटामिन C का एक बड़ा स्थोत रहे ग्लाइसेमिक इंडेक्स और विटामिन E भी शुगर को कंट्रोल करते है बस इस जूस के साथ कुछ हाई रफे दीज़े ज़रूर ले करेले का जूस डायबिटीज के रोगियों के लिए सबसे अच्छा है क्योंकि अरग्त शक्रा के स्थर को काफी कम कर देता है जिन लोगों को टाइब टू डायाबिटीस है वे टमाटर के रस्ट, उनके लिए टमाटर का रस्ट बेस्ट है क्योंकि ये रदय संबंदी समस्याओं के विक्सित होने के उच्च जोखिन को साथ ही ये डायाबिटीस में सुगर भी कंट्रोल करता है डायाबिटीस के रोगडियों के लिए ही विस्कस, केमोमाईल, अध्रक और फुदीना सही धर्बल टी बेस्ट है इसने फ्लेवोनाइस, केरोटीनाइस और फेलेन, फेनोलीक एसीड जेसे रोग निवारक तत्व भी शामील है मोसंबी के जूस में ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम होता है, इस दिया डायाबिटीस के रोगडी इन्हे कम मात्रा में पी सकते है प्लोटीन, प्लोटीन और लाबकारी वसा से भरपूर आहस के साथ, आहर के साथ इनका सेवन करे मोसंबी में विटामीन C और सकती साली एंटियोक्सिडन प्रचूर मात्रा में होते है इनमें फाइबर भी होता है जो शुगर मेंटेन रखता है केशियम, पोटेसियम, फोस्फरस और मेगनेसियम से भरा नारियर पानी रदय और तंत्री का ख्षती सहीद दायाबिटीस में फाइदे मन है यह शरी के अंदर इलेक्ट्रोलाइट संतुलन बनाई रखता है और रखत आपको कम करता है पालग के रखत, पतेदार सब्जीयों के रखत, और डायाबिटीस के रोग्यों के लिए स्वस्थ और सुरक्सित माना जाता है क्योंकि इनका कम ग्लाइसेमिक इंडेक्स हरी गेर स्टार्ट वाली सब्जीया सरकरा के रखतर में कोई व्रूधी नहीं कर सकती है आपको मेरे वीडियोज अच्छे लगते हैं तो इसको लाइक कीजिए, कोमेंट में प्यारा सा कोमेंट कीजिए और मेरी चैनल को अगर आपके आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रू सब्सक्राइब करें थेंक्यू